बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? बच्चों, आज मैं मैथमेटिक्स के इस सीरीज़ में आप लोगों को एक नया टॉपिक स्टार्ट करूंगा, ठीक है। उसका नाम क्या है? लघुत्तम समापवर्त्य। पहले तो आप नाम थोड़ा सा अच्छा लेना, मतलब सही सही लेना सीखिए। इसका नाम है लघुत्तम समापवर्त्य। एक्चुअली होता क्या है, नाम लेते समय कभी-कभी कंफ्यूजन हो जाता है कि इसका नाम क्या है, क्योंकि इसी से मिलता-जुलता एक और चीज़ होता है जिसको हम लोग कहते हैं महत्तम। तो आगे क्या होगा, महत्तम समापवर्तक होगा या समापवर्त्य, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि जो नाम होता है उसी से इसका क्वालिटी, इस मतलब उसी से इसका नेचर देखा जाता है, ठीक है ना, समझ, उसी से इसका डेफिनेशन बनता है। तो नाम सबसे पहले आपको सही सही पता होना चाहिए। तो बच्चों इसका नाम है लघुत्तम, इसमें तो कोई डाउट नहीं होता है, लोग बोल देते हैं लघुत्तम, महत्तम भी बोल देते हैं, लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे आती है समापवर्त्य। ये समापवर्तक नहीं होता, समापवर्त्य होता है। इंग्लिश में इसको कहते हैं LEAST COMMON MULTIPLE। अब मैं थोड़ा सा इसका समापवर्त्य और समापवर्तक बता दूं, जिससे कि आप लोगों को चीज़ें डाउट ना हो। इसी से मिलता जुलता चूंकि महत्तम भी होता है, ठीक है, महत्तम समापवर्तक, वहाँ पे समापवर्तक होता है। तो पहले जान लीजिए कि समापवर्त क्या होता है। समापवर्त मतलब एक तरह से कह सकते हैं कि समान, और इसमें एक वर्ड मिला हुआ है, ये जो समापवर्त है इसमें अपवर्तक नाम का एक वर्ड छिपा हुआ है, अपवर्त्य का। अपवर्त मतलब ही होता है मल्टीपल, अपवर्त का मतलब ही क्या होता है, मल्टीपल, मल्टीपल, ठीक है ना, यानी मल्टीप्लिकेशन। मल्टीप्लिकेशन करने के बाद जो वैल्यू आता है उसी को मल्टीपल कहते हैं। जैसे नहीं हम लोग पढ़े हैं कि find the first five multiple of four, यानी चार के शुरू के चार मल्टीपल लाइए। तो हम लोग क्या करते हैं, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर फोर जा सिक्सटीन, ऐसे करते हैं ना। तो ये चार के शुरू के क्या है, चार, फोर के शुरू के चार, एक दो तीन चार क्या है, अपवर्त्य हैं, यानी मल्टीपल हैं। इसी तरीके से पाँच का पूछा जाएगा कि पाँच के बताओ शुरू के पाँच या दस मल्टीपल लाओ, तो फाइव वन जा फाइव, ऐसे करते हैं ना, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन। तो इसी तरीके से हम लोग क्या करते हैं कि मल्टीपल ला देते हैं ना। तो मल्टीपल मतलब क्या होता है, अपवर्त्य, उसी से बना है महत्तम, सॉरी समापवर्त्य। अब इसी के क्वालिटी से, इसी के नेचर को यूज़ किया जाता है, मतलब इसी के कॉन्सेप्ट को यूज़ किया जाता है लघुत्तम समाप में, ठीक है, समापवर्त्य में, ठीक है ना। तो आप लोग सबसे पहले ये इसका क्या नेचर है, क्या इसकी क्वालिटी है, क्या इसका मेन कॉन्सेप्ट है, ये जान लीजिए। क्लियर? क्योंकि बहुत से बच्चे पढ़ भी लिए होंगे, बहुत से बच्चे अभी ये पहली बार सुन रहे हैं मेरे द्वारा। तो इसको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए। इसके बाद जब हम लोग आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट सीरीज़ में, नेक्स्ट लेक्चर में, तो वहाँ पे हम लोग बात करेंगे महत्तम का। महत्तम, महत्तम समाप, अब देखिए समापवर्त नहीं होगा, समापवर्तक हो जाएगा, समापवर्तक। तो इसको भी वहाँ पे एक्सप्लेन करूँगा। तो अभी मैं इसको स्टॉप करता हूँ, आगे हम लोग बात करेंगे। क्लियर है? तो आज हमारा जो टॉपिक है वो लघुत्तम समापवर्त से रिलेटेड है। लघुत्तम समापवर्त लाने के लिए हमें, हमारे पास कुछ मेथड्स हैं, स्पेशली दो मेथड हैं, ठीक है। पहला मेथड क्या है? लघुत्तम समापवर्त ज्ञात करने की विधियाँ। तो विधियों में हम लोग बच्चों, विधियों में हम लोग पढ़ेंगे क्या क्या, रूल क्या क्या पढ़ेंगे। पहला रूल हम लोगों का है भाग विधि, भाग विधि जिसको कहते हैं, ठीक है ना। हम थोड़ा सा ऐसे पढ़ा रहे हैं कि दोनों मीडियम के बच्चों को चीज़ें आराम से समझ में आ जाए। भाग विधि को हम लोग डिवीज़न मेथड करेंगे, डिवीज़न मेथड, ठीक है। डिवीज़न मेथड क्या होता है इसको थोड़ा सा जान लेते हैं। डिवीज़न मेथड में स्पेशली होता क्या है, मैं एक क्वेश्चन ले रहा हूँ, यहाँ पे कोई रूल लिखवाने की जरूरत नहीं है, क्वेश्चन से ही आप लोग समझ जाएँगे। भाग विधि में होता क्या है, हाँ, जैसे ही भाग विधि का नाम लेते हैं तो कुछ लोग सोचते हैं कि जैसे डिवाइड किया जाता है, है ना, कि जैसे हम बोल देंगे फाइव से आपको ट्वेंटी फाइव में डिवाइड करना, तो ये वाला दिमाग में आ जाता है। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। भाग विधि में ऐसे डिवाइड नहीं करेंगे। तो भाग विधि में हमें करना क्या होता है ये जान लीजिए। जैसे मैंने आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू इसको मैं समझाऊँ, थोड़ा सा पेन भी चेंज करता रहूँ ताकि आप लोगों का, है ना, यहाँ पे अट्रैक्शन बना रहे, ठीक है। तो भाग विधि में क्या होता है, मैं एक एग्जाम्पल ही ले लेता हूँ। जैसे मान लीजिए मेरे पास नंबर है थर्टी सिक्स, फोर्टी एट और सिक्सटी मान लेते हैं, और एक कोई नंबर लेते हैं। इसका मुझे क्या लाना है, लसा लाना है। लसा मतलब लघुत्तम समापवर्त, इसे शॉर्ट में इंग्लिश में एलसीएम भी बोलते हैं। तो इसके लिए क्या करेंगे, हमें भाग विधि से लाने के लिए सभी नंबर को एक लाइन में लिख लेते हैं, कुछ ऐसे। यही है भाग विधि का प्रोसेस, ठीक है ना। ऐसे लिख लेते हैं। अब क्या करते हैं, इसको फ्रॉम बिगिनिंग यानी सबसे छोटे नंबर से डिवाइड करना स्टार्ट करते हैं। अगर डिवाइड हो रहा है तो डिवाइड करेंगे, जरूरी नहीं कि कसम ले लिए हैं कि नहीं हमें दो से ही डिवाइड करना है, तीन से ही डिवाइड करना, नहीं। जिस नंबर से डिवाइड होंगे उस नंबर से इन नंबर्स को डिवाइड करेंगे। शुरुआत कहाँ से करते हैं, छोटे डिजिट को यूज़ करते हैं, तो टू से करेंगे। टू से डिवाइड करेंगे तो एट्टीन आ जाएगा, इसको करेंगे ट्वेंटी फोर आ जाएगा, इसको करेंगे थर्टी आ जाएगा, इसको करेंगे फोर्टी आ जाएगा, ठीक है ना। आप इसको डिवाइड करते रहिए, डिवाइड तब तक करिए जब तक कि उस नंबर से डिवाइड होना स्टॉप ना हो जाए। तो ये हो जाएगा ट्वेल्व, ये हो जाएगा फिफ्टीन, ये हो जाएगा ट्वेंटी, अगेन हो जाएगा टू से, ये डिवाइड नहीं होगा छोड़ देंगे, ये डिवाइड हो जाएगा, ये डिवाइड नहीं होगा इसको भी छोड़ देंगे, जो डिवाइड नहीं होगा उसको छोड़े रहेंगे। ये हो जाएगा डिवाइड, टेन आ गया। एंड अगेन देखिए फिर से डिवाइड करेंगे, टू से डिवाइड किए, थ्री आया, फिफ्टी नहीं डिवाइड होगा, ये डिवाइड हो जाएगा, फाइव आ गया। इतना समझ में आ गया बच्चों। फिर अब देखो टू से अब डिवाइड डिवाइड नहीं होगा, कोई भी नंबर टू से नहीं डिवाइड होगा, थ्री से होगा, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, ये डिवाइड नहीं होगा। जो नहीं डिवाइड होता उसको उतार देते, तो सबको पता ही है, ठीक है। ये ये रूल तो सबको पता है, मैं एक बार फिर से बता दे रहा हूँ, थोड़ा सा आगे मज़ा आएगा अभी। जो नहीं डिवाइड होगा उसको छोड़े रहेंगे। अब अगेन लास्ट में फाइव से डिवाइड कर देंगे, ठीक है ना। तो ये बच्चों था क्या डिवाइड मेथड का, डिवाइड मेथड से एलसीएम लाना। अब क्या होता है, यहाँ पे जो भी नंबर पार्टिसिपेट हुए थे डिवीज़न में, उनको यहाँ पे लिख लेते हैं, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा, इन सभी का लस है, यानी लस डायरेक्ट अब लाने जा रहे हैं हम लोग। इन सभी नंबर्स को यहाँ पे लिख लेते हैं, जो भी नंबर यहाँ पे पार्टिसिपेट हुए हैं, और उनको मल्टीप्लाई कर देते हैं। Two cross two cross two cross two, चार बार दो है। अगेन इसके बाद क्या बच्चों, अगेन थ्री दो बार है, पाँच है, three cross three cross five, ठीक है। तो ये देखो हो गया। अब सबका मल्टीप्लाई कर लेंगे, टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा एट, टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन फाइव ज़ा एट्टी, अस्सी हो गया, और तीन त्रिक का नौ, तो नौ में अस्सी का मल्टीप्लाई कर देंगे तो नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू, सात सौ बीस। तो ये आ गया एलसीएम डिवाइड मेथड से। तो यही है डिवाइड मेथड, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं बच्चों, डिवाइड मेथड से किसी भी नंबर्स के क्या करते हैं, एलसीएम ला देते हैं, ठीक है ना। अब एक से अधिक नंबर रहेगा तभी ना एलसीएम लाएंगे, कभी भी एक नंबर का सिंगल नंबर का नहीं एलसीएम होता है, तो एक से अधिक नंबर का, तो डिवाइड मेथड से बोला जाएगा तो ऐसे करेंगे। क्लियर हो गया। अब आप कोई नंबर लेकर के क्या कर सकते हैं, ऐसे ला सकते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे, अगले रूल को फॉलो करेंगे। तो अगला रूल क्या है, अगला रूल जो बच्चों आप लोग का आने वाला है वो है फैक्टोराइजेशन मेथड। कौन सा मेथड? रूल नंबर सेकंड क्या आप लोगों का, फैक्टोराइजेशन मेथड, ठीक है ना। Second method is, method number जो सेकंड है आप लोगों का, मेथड नंबर सेकंड है, इसको हम लोग कहते हैं फैक्टराइजेशन मेथड, ठीक है ना, गुणनखंड विधि, गुणन देखो बच्चों, हम जो ये टॉपिक स्टार्ट किए ना बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी तो ये बिल्कुल बेसिक चीज़ें बता रहा हूँ, इससे रिलेटेड आपको ना इतने एप्लीकेशंस आएंगे, इसका अनुप्रयोग इतना अच्छा अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा सा वर्ड प्रॉब्लम मतलब इबारती प्रश्न टाइप के बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं, वहाँ पे दिमाग का दही बन जाता है, इसलिए मैं इस टॉपिक को चूज़ किया हूँ, ठीक है ना। अभी मैं बेसिक लेक्चर इसलिए बना रहा हूँ ताकि जिनको नहीं कॉन्सेप्ट पता है या कोई डाउट है तो वो क्लियर हो जाए इस लेक्चर के हेल्प से। तो गुणनखंड विधि है जिसको हम लोग फैक्टोराइजेशन मेथड भी कहते हैं, एफ ए सी ओ है ना, F A C T O. और स्पेलिंग क्या होगा, कन्फ्यूज़न हो रहा है, नहीं कन्फ्यूजन बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो ये है फैक्टराइजेशन मेथड। अब इस मेथड से हम लोग क्या करते हैं, इसमें क्या करते हैं, मान लीजिए हमें फिर उन्हीं नंबर का एलसीएम लेना, सपोज that हमको एलसीएम क्या लेना है, इसी नंबर्स के एलसीएम लेने हैं। लाइक जैसे फिर से वही नंबर ले रहा हूँ, thirty six comma thirty six हो गया, फोर्टी एट हो गया, सिक्सटी हो गया और एट्टी। मान लीजिए इन्हीं का एलसीएम लाना है, क्या लाना है, लसा लाना है, मतलब एलसीएम लाना है। अब इसके लिए क्या करेंगे, तो फैक्टराइजेशन मतलब होता है गुणनखंड करना, यानी उसको छोटे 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 नंबर्स में क्या करना, तोड़ देना। तो थर्टी सिक्स का पहले सबसे पहले गुणनखंड करेंगे, पहले थर्टी सिक्स का गुणनखंड करेंगे ना। तो थर्टी सिक्स का गुणनखंड अगर आपको आ रहा है, नहीं आ रहा है तो यहीं बगल में सोचिए मत, यहीं कर लीजिए। गुणनखंड करने का वही तरीका है, है ना, छोटे छोटे नंबर से इसको डिवाइड करते रहिए। जैसे अभी भाग विधि से हम लोग कोई नंबर लेकर के डिवाइड कर रहे थे, एट्टीन आ जाएगा। यहाँ पे कर लेंगे तो इससे क्या होगा, आप गलत होने का चांसेस नहीं रहेगा, कोई भी डिजिट भूलेगा नहीं। तो थर्टी सिक्स का क्या हो गया गुणनखंड, तो two cross two cross two cross two आ गया, आ गया। इसी तरीके से फोर्टी एट का हो जाएगा, तो फोर्टी एट का क्या हो जाएगा, two cross two cross two cross two, मुझे पता है दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह, और सोलह सोलह मतलब सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, ठीक है ना, थ्री आएगा। ऐसा ही कर लीजिएगा तो फोर्टी एट का भी आ जाएगा। सिक्सटी का क्या हो जाएगा, two cross two cross three cross five, two two ज़ा फोर, थ्री ज़ा ट्वेल्व, फाइव ज़ा सिक्सटी। एंड एट्टी का क्या हो जाएगा, तो एट्टी का आपको पता ही है, two cross two cross two cross दो दूना चार दूनी आठ और आठ दूना के सोलह और सोलह पच्चे अस्सी, इतना आ गया। ये हो गया इनके फैक्टर हो गए सभी, थर्टी सिक्स का, फोर्टी एट का, सिक्सटी का और एट्टी का, सभी के फैक्टर हो गए। अब फैक्टर करने के बाद क्या करेंगे, ये जो नंबर्स आए हैं, जो डिजिट मिले हैं, इनको एक्सपोनेंट के फॉर्म में लिख देंगे, घात के फॉर्म में, जिसे हिंदी में घात कहते हैं, पावर के फॉर्म में। तो दो कितनी बार है, एक दो तीन चार, चार बार लिख दिए। फिर दो कितनी बार देख रहे हैं यहाँ पे, दो बार, चार बार है, तो इसको लिखिए दो के पावर चार और गुणा के तीन।
ठीक है, तीन का पावर एक लगा दो, तीन एक ही यानी तीन के पावर एक। यहाँ पे दो देखो दो है, तीन एक है और पाँच भी एक है, ठीक है ना। पावर लगाने से थोड़ा सा आसान हो जाएगा, या तो आप जब एक्सपर्ट हो जाओगे तो पावर भी लगाने की ज़रूरत नहीं रहेगी। मैं पावर इसलिए लगा रहा हूँ ताकि एक बार में आपको चीज़ें समझ में आ जाए, फिर आप पावर लगाने की, फिर यही स्टेप बढ़ाने की कोई ज़रूरत नहीं रहेगी, आप इतने से ही काम चला लेंगे। एट्टी का क्या हो जाएगा, तो दो हो गया चार बार और गुणा के पाँच, ठीक ना बच्चों, तो पाँच के पावर एक। अब क्या करेंगे, इन सबका ल स ले लेंगे, तो ल स क्या हो जाएगा इन सबका। रूल क्या होता है कि ये जो भी नंबर आपको मिले हैं इसमें हर नंबर को सभी नंबर के अधिकतम घात को लिख लेते हैं। जैसे जो भी नंबर यहाँ पे आए हैं, जो भी गुणनखंड में जो भी नंबर आए हैं, जैसे दो आया है, दो आया, तीन तीन, पाँच आया, हर एक नंबर के अधिकतम घात को यहाँ लिख लेते हैं, ठीक है ना। तो जैसे देखो दो कितनी बार है, चार, दो चार, दो दो बार है, दो चार बार है, तो यानी दो का वो सबसे अधिकतम घात क्या है, दो के पावर चार। ये नहीं कि इसमें भी लिख लेंगे, इसमें भी लिख लेंगे, इसमें चार बार लिखेंगे, नहीं, केवल एक बार लिखेंगे अधिकतम घात को। हर नंबर के अधिकतम घात को ही लिखते हैं, बीच में मल्टीप्लाई कर लिए। फिर तीन का नंबर आया, देखो तीन एक बार है, एक बार है, यहाँ एक बार भी नहीं है, यानी तीन का अधिकतम घात एक है। फिर पाँच के क्या है, पाँच का भी एक है, बस। अब इन सबका मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो दो का चार बार करोगे तो सिक्सटीन हो जाएगा, सोलह पच्ची अस्सी और आठ त्रिक चौबीस, तो कुल मिला करके कितना हो गया, वही सात सौ बीस फिर से आ जाएगा, उल्टा गुणा कर लो, सोलह पच्ची अस्सी, आठ त्रिक चौबीस, है ना। सॉरी ये तीन का, एक मिनट, मैं यहाँ पे थोड़ा सा गलत कर दिया हूँ, सात सौ बीस नहीं हो रहा, गलत हो रहा है यहाँ पे। साठ का जो फैक्टर था, जहाँ थर्टी सिक्स का, थर्टी सिक्स में ये देखो थोड़ा सा फॉल्ट हो गया, ये हमने देखो किया भी था, गलत लिख दिया, तीन रहेगा यहाँ पे, गुणा के तीन के पावर दो, ठीक ना, तो तीन के पावर दो मिल जाएगा, गलत आ गया, इसलिए मैं पकड़ लिया क्योंकि अगले में सात सौ बीस आया था और यहाँ गुणा करने पे चार सौ कुछ आ रहा था, जो भी आ रहा था, इसलिए पकड़ में आ गया। तो तीन के पावर दो रहेगा ना, तो सोलह, सोलह पच्चीस अस्सी और तीन त्रिक का नौ, तो अस्सी का गुणा नौ में करेंगे सात सौ बीस आ जाएगा। तो इस तरीके से बच्चों देखो ये भी आ गया। तो ये है फैक्टराइजेशन मेथड, क्लियर है ना, कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम? <coughs> सॉरी। तो ये दो मेथड था। इस तरीके से आप कोई भी नंबर ले सकते हैं, किसी भी नंबर का फैक्टर ऐसे कर सकते हैं। याद रखिए फैक्टर पहले करते हैं, फैक्टर करने के बाद अधिकतम घात लिख लेते हैं। अधिकतम घात लिखने से क्या होगा, आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा। अच्छा दो का अधिकतम घात चार है, यानी चार बार, तीन अधिकतम घात दो, पाँच का एक ही है। अब जब थोड़ा प्रैक्टिस कर लेंगे तो आप यहाँ से डायरेक्ट लिख सकते हो, दो चार बार है, चार बार है, चार यहाँ लिख दो, तीन दो बार ज़्यादा यहाँ पे इस लाइन में है, यहाँ से लिख लो।
ठीक है ना। तो इस तरीके से बच्चों ये क्या हो गया आपका रूल हो गया। क्लियर हो गया? कोई डाउट किसी को नहीं होना चाहिए। अगला रूल मैं बताने जा रहा हूँ। अब कुछ नंबर रहेंगे, तो ये तो दो मेथड हो गया। अब आपको क्वेश्चंस का नेचर चेंज रहेगा। कभी क्वेश्चन आपको फ्रैक्शन में दिया जा सकता है, कभी क्वेश्चन आपको होल नंबर में दिया जा सकता है, कभी क्वेश्चन आपको डेसिमल में दिया जा सकता है। तो आपको अलग-अलग नंबर दिए रहेंगे, अलग-अलग टाइप के नंबर, उनका आप एलसीएम कैसे लाओगे? तो मेथड तो दो हैं, मेथड तो हम दो ही यूज़ करेंगे, ठीक है, लेकिन अब क्वेश्चन का नेचर तो चेंज रहेगा ना। तो अब मैं अगला टॉपिक स्टार्ट करने जा रहा हूँ, उसका नाम है दशमलव संख्याओं का लघुत्तम समापवर्त निकालना, ठीक है ना। तो टॉपिक का नाम है क्या? दशमलव संख्याओं का, दशमलव संख्याओं का लसा निकालना। लसा मतलब वही एलसीएम, ठीक है ना। ये चीज़ पढ़ने जा रहा हूँ, दशमलव संख्याओं का लसा लेना, एलसीएम लेना, ठीक है। दशमलव मतलब डेसिमल नंबर, ठीक है ना। अब मान लीजिए आपको कोई क्वेश्चन दिया जाए, मैं एग्जाम्पल ही ले ले रहा हूँ, एग्जाम्पल ही ले ले रहा हूँ। एग्जाम्पल क्या ले रहा हूँ, सपोज करिए कि आपको कोई मैं नंबर दे दिया three point six comma zero point seven two comma और मान लीजिए टू पॉइंट फोर है, और इसका आपको क्या लेना है, लसा लेना है। तो अब बताओ क्या करेंगे। रूल सबसे पहले जान लीजिए, रूल बहुत स्पेशल रूल नहीं है इसलिए मैं इसको बता दे रहा हूँ। रूल ये कहता है बच्चों कि इनको सबसे पहले होल नंबर बनाना है, यानी पूर्ण संख्या बनाना, मतलब ये डेसिमल हटाना है, क्योंकि जब तक डेसिमल नहीं हटाओगे तब तक कैसे करोगे। तो सबसे पहले इसको पूर्ण संख्या करेंगे। पूर्ण संख्या बनाते समय ध्यान दीजिएगा, ये पूर्ण संख्या कब बनेगा, ये एक डिजिट के बाद है डेसिमल, इसमें दो डिजिट के बाद डेसिमल है, इसमें एक डिजिट के बाद है। लेफ्ट से देखते हैं, इधर से देखते हैं कितने के बाद है, एक के बाद है, यहाँ पे भी दो के बाद है, यहाँ पे कितने पे, एक पे। तो रूल क्या है कि अधिकतम डिजिट पे देखते हैं कि किस नंबर में, मतलब अधिकतम डिजिट पर क्या दिया गया, यानी अधिकतम डिजिट को ही देखते हैं। तो अधिकतम डिजिट क्या है, दो पे है, यहाँ पे भी एक पे है, यहाँ पे भी है। तो जब अधिकतम डिजिट रहेगा तो जितने डिजिट पर रहता है उतने, मतलब ज़ीरो इंक्लूडिंग वन, यानी अगर दो डिजिट पे है तो वन आफ्टर that दो जीरो, यानी सौ, सौ से मल्टीप्लाई कर लेंगे पूरे सिस्टम में, पूरे नंबर में। अगर ये तीन डिजिट रहता तो one after that three zero, यानी एक हज़ार से मल्टीप्लाई करते हैं।
भाई पूर्ण संख्या कैसे बनेगा? आप लोग को कॉन्सेप्ट तो इतना पता ही है ना, ये पूर्ण संख्या कैसे बनेगा? जब सौ से गुणा करोगे तो डेसिमल पीछे चला जाएगा। तो कितने मल्टी कितने नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे? तो यहाँ पे हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों, अधिकतम कितने नंबर से, कितने मल्टीप्लाई करेंगे? सौ से। ये नहीं कि इसमें दस से करेंगे, इसमें तो दस की ही ज़रूरत है, दस से कर देंगे तो ये छत्तीस हो जाएगा, इसमें भी दस की ज़रूरत है तो इसमें दस से कर दें, बाकी इसमें सौ से कर दें। नहीं, ऐसा नहीं कोई रूल है। एक नंबर से केवल मल्टीप्लाई करते हैं, पूरे नंबर में, पूरे दिए हुए नंबर में किसी एक स्पेशल नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं। तो वो स्पेशल नंबर कौन है यहाँ पे? हंड्रेड है। हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या हो जाएगा? ये सब पूर्ण संख्या बन जाएँगी। तो कुल मिलाकर के इसको सबसे पहले हम लिख देंगे थर्टी सिक्स, फिर लिख देंगे इसको बहत्तर। क्यों? क्योंकि हमने सौ से मल्टीप्लाई कर दिया, और इसको कर देंगे तो ये हो जाएगा चौ, ये हो जाएगा बच्चों, हाँ तीन सौ साठ हो जाएगा, सॉरी, क्योंकि सौ से मल्टीप्लाई करोगे तो तीन सौ साठ हो जाएगा ना भाई। सौ से अगर आप मल्टीप्लाई कर लोगे थ्री पॉइंट सिक्स में तो आपका तीन सौ साठ आएगा। कॉमन सेंस एक रूल भी है कि जितना डिजिट रहता है ज़ीरो, सौ में दो जीरो है तो दो जी, दो प्लेस वो शिफ्ट हो जाता है राइट से लेफ्ट की तरफ। तो एक डिजिट से यहाँ आ गया, एक जीरो बच रहा है तो जीरो लगा दी तीन सौ साठ। ये देखो दो जीरो यहाँ पे चला गया, दो डिजिट प्लेस यहाँ, और दोनों जीरो आपका फिनिश हो गया। ये हो जाएगा दो सौ चालीस। तो आपके पास ये नंबर आ गया। अब इसका एलसीएम ले लो, तीन सौ साठ, सेवेंटी टू और दो सौ चालीस का एलसीएम ले लो। तो एलसीएम लेने का तरीका वही है, ठीक है ना। क्या तरीका है बच्चों, यहाँ लिख लो, एलसीएम ले लेते हैं, इतने में, इतने में तो आ जाएगा, है ना। बहत्तर, दो सौ चालीस और तीन सौ साठ का एलसीएम ले लो। तो क्या हो जाएगा, सबसे पहले दो से करेंगे, दो से करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका, छत्तीस हो जाएगा, ये एक सौ बीस हो जाएगा, ये हो जाएगा वन हंड्रेड एट्टी हो जाएगा। फिर दो से करेंगे एट्टीन आ जाएगा, सिक्सटी आ जाएगा, नाइन्टी आ जाएगा। फिर दो से करेंगे नाइन आ जाएगा, थर्टी आ जाएगा, फोर्टी फाइव आ जाएगा। फिर दो से करेंगे नाइन ही रहेगा, ठीक है, ये फिफ्टीन आ जाएगा, ये फोर्टी फाइव, ठीक है। फिर अब थ्री से करेंगे, थ्री थ्री से नाइन, थ्री फाइव से फिफ्टीन और ये पंद्रह आ जाएगा। अब थ्री से फिर करेंगे, थ्री वन जा थ्री फाइव फाइव, एंड लास्ट में किससे कर लेंगे, एंड लास्ट में कर लेंगे फाइव से। तो इस तरीके से बच्चों ये आपका आपका क्या हो गया, इन सभी का डिवाइड किया और लास्ट में वन आ गया। तब तक करते हैं जब तक कि वन ना आ जाए। फिर क्या करेंगे, अब इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे, two multiply two multiply two multiply two multiply three multiply three multiply five, सबका मल्टीप्लाई कर लेंगे। मल्टीप्लाई करने के बाद कितना हो जाएगा, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह पच्चीस अस्सी, वही फिर से वही आ गया सात सौ बीस। अब बताइए आपने इस डेसिमल को हटाया था, तो डेसिमल को हटाया था, आपका ये ओरिजिनल नंबर तो है नहीं, ये तब मिला जब आपने डेसिमल हटाया। तो अब डेसिमल फिर से लाना है तो क्या करेंगे, सौ से मल्टीप्लाई किए थे तो ये आया था, अब डेसिमल लाना है तो फिर से क्या करेंगे, वही काम फिर से करेंगे, क्या डिवाइड कर देंगे कितने से, तो लघुत्तम समापवर्त क्या हो जाएगा, सौ से डिवाइड कर दोगे, सौ से जैसे ही डिवाइड कर दोगे तो फिर से आ जाएगा सेवन पॉइंट टू। ये आपका आंसर है, ठीक है ना। तो जितने से मल्टीप्लाई करके उसे होल नंबर बनाए रहते हैं फिर उतने से ही डिवाइड कर देते हैं। सात सौ बीस आया था, उसमें सौ से डिवाइड कर देंगे तो एलसीएम हो जाएगा, यानी लसा क्या हो गया, लसा आपका क्या आ गया सेवन पॉइंट टू। तो इस तरीके से क्या था ये डेसिमल का। इतना समझ में आ गया, कोई डाउट किसी को? कोई डाउट नहीं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक है। इतना समझ में आ गया, कोई दिक्कत तो हुआ नहीं होगा। चलिए अब अगली टॉपिक क्या हमारा, अगली टॉपिक है बच्चों, थोड़ा सा एक मिनट वेट, जस्ट वेट। अब अगली टॉपिक हमारा भिन्नों का लघुत्तम समापवर्त लाना। अगर भिन्न दिए गए हैं भिन्नों का, तो अगली टॉपिक क्या आपकी, कोई संख्या है और वो भिन्न के फॉर्म में है, ठीक है ना। भिन्नों का, भिन्नों का लस लाना, तो ये भिन्नों का लसा लाना है हम लोगों को। भिन्न मतलब आपको फ्रैक्शन दिया रहेगा। तो अब अगर कभी भी आपको भिन्नों का लसा लाना है तो इसके लिए एक फार्मूला है। फार्मूला क्या है, कोई भी भिन्न है उसका अगर लाशा लाना है तो उसके लिए फार्मूला है, यानी भिन्नों का लसा लाने के लिए भिन्नों का लसा बराबर, यानी LCM of fraction is equal to formula होता है अंशों का लस, अंश मतलब जो दिए रहेंगे डिनोमिनेटर, अंशों का लस, ठीक ना, अपान हरों का, हरों का मस, ये चीज़ है। थोड़ा सा यहाँ पे अब मस मतलब महत्तम समापवर्तक आप लोग को लाना हम सिखा देंगे, ठीक ना, ठीक है, कोई दिक्कत। अब इसको इंग्लिश में लिखना है तो आप लिख दोगे LCM of, LCM of numerator, numerator यहाँ से आर्ट में लिख दे रहा हूँ एन यू एम ई, और हरों का मस मतलब तो एच सी एफ इसको कहते हैं sir, S C F, S C F of denominator, ठीक ना, कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम? भिन्नों का लस इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, LCM of numerator upon HCF of denominator. अब इसको एक एग्जाम्पल से देखते हैं, एग्जाम्पल लेंगे तभी आप लोग को क्लियर हो जाएगा। मान लेते हैं हमारे पास कोई क्वेश्चन है, सपोज करिए क्वेश्चन है, मान लीजिए four by five, six by twenty five और मान लेते हैं एट बाई ट्वेंटी फाइव, और इसका आपको क्या लाना है, लस लाना है। तो क्या करना चाहिए, तो फॉर्मूला यही है, अंशों का लस। तो यानी सबसे पहले चार छः आठ का लस ले लेंगे, यहाँ लिखा ना अंशों का लस, यानी एलसीएम ऑफ न्यूमरेटर, यानी न्यूमरेटर जो भी है चार छः आठ न्यूमरेटर के प्लेस पे है और डिनोमिनेटर के प्लेस पे five twenty five twenty five है। चलिए मैं थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेटेड बना दूँ, ये पंद्रह मान लेते हैं, ठीक ना, ये पंद्रह सपोज कर लो, पंद्रह। चलिए अब बताइए क्या होगा, तो चार छः आठ का लस, तो लिख देंगे चार छः आठ का लस। तो चार छः आठ का पहले लस ले लो, तो चार छः आठ का लस क्या होगा पता ही है, नहीं आएगा तो कर लीजिएगा, चार छः आठ का लस हो जाएगा आठ त्रिक चौबीस, चौबीस होगा, कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है ना। अभी पिछला दो मेथड बताया उन किसी मेथड से कर लीजिएगा, फैक्टर मेथड से या फिर डिवीजन मेथड से। और फिर क्या कर लेंगे, ये पाँच पच्चीस और पंद्रह, पाँच पच्चीस और पंद्रह का, पंद्रह का मस। तो मस लाने का तरीका मैं आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है ना। तो मस लाने के लिए एक्चुअली करते क्या है कि इसको भी दो मेथड से करते हैं। तो डिवीज़न मेथड से क्या करते हैं, सबसे छोले छोटे नंबर को लेते हैं और उससे बड़े वाले में डिवाइड कर देते हैं। जैसे मान लो पाँच है, पाँच से पंद्रह में डिवाइड कर देंगे, पाँच से पंद्रह में डिवाइड कर देंगे तो ये तीन बार में डिवाइड हो गया। अब जिस नंबर से डिवाइड हुआ रहता है, तो पाँच से डिवाइड हो गया ना, अब पाँच को उठाते हैं बाकी वाले नंबर में डिवाइड कर देते हैं। यानी जिस नंबर से ये डिवाइड रहता है, जैसे हमने पाँच को लिया, पंद्रह को डिवाइड कर दिया, तो यानी पंद्रह को किसने डिवाइड किया, पाँच ने किया, यानी अब फिर पाँच को लेंगे पच्चीस में डिवाइड कर देंगे, ठीक है। यानी पच्चीस को भी किसने डिवाइड कर दिया, पाँच ने कर दिया। पच्चीस को भी किसने डिवाइड कर दिया, पाँच ने कर दिया। यानी पाँच पच्चीस और पंद्रह सबको कौन डिवाइड किया, पाँच पाँच को भी डिवाइड कर देगा, पाँच पच्चीस को भी डिवाइड किया, पाँच पंद्रह को भी डिवाइड किया। तो इन तीनों को किसने डिवाइड किया, पाँच, इसलिए इन तीनों का मस क्या हो गया, पाँच हो गया। इसको हम और अच्छे तरीके से नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो देख रहे हो चौबीस अपन पाँच, इसका क्या हो गया, चार छः आठ का लसा आ गया और पाँच पच्चीस पंद्रह का मसा ही आ गया। अब इसी फार्मूला में ले करके पुटअप कर दो, ये जो फार्मूला है, तो क्या हो जाएगा, चार बाई पाँच, छः बाई पच्चीस, आठ बाई पंद्रह का लसा बराबर, सो फाइनली लसा क्या हो जाएगा, सो लसा, लसा मतलब हम किसका लसा ला रहे हैं, इस पूरे नंबर का, इस पूरे नंबर का लसा क्या हो जाएगा, चौबीस अपान पाँच। तो यहीं पे करके छोड़ सकते हो, यही आपका आंसर आ गया। क्लियर है? कोई डाउट? तो इस तरीके से ये फार्मूला इंपॉर्टेंट है, ये फार्मूला थोड़ा सा याद करिएगा, ये फार्मूला लोगों को पता भी है, ठीक है। अब जो अगला मेथड मैं बताने जा रहा हूँ वो थोड़ा सा मज़ेदार है, ठीक है ना, वो इंपॉर्टेंट थोड़ा हो जाता है because वो शायद उस टाइप के क्वेश्चन आप लोग कभी प्रैक्टिस नहीं किए हैं, और वो जो नेचर क्या है वो डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन आएंगे, नंबर थोड़ा सा चेंज रहेंगे। अभी आपने डेसिमल का लिया, अभी आपने फ्रैक्शन का देखा, अब मैं आप लोगों को घातांक का दूंगा। घातांक मतलब अगर कोई नंबर है वो पावर के फॉर्म में है, एक्सपोनेंट के फॉर्म में, पावर के फॉर्म में, जैसे दो के पावर चार, तीन के पावर बारह, ऐसा नंबर दिया गया। अब बोला जाए कि बताओ इसका क्या होगा, लसा क्या होगा, तो इससे रिलेटेड मैं दो टाइप का क्वेश्चन होगा। इसके लिए मैं आपको रूल भी लाया हूँ। ये देखो रूल ऑलरेडी पहले से मैं राइट करके रखा हूँ ताकि आप लोगों का टाइम बचे, ठीक है। तो बच्चों ये क्या है, कोई घातांक है, घातांक मतलब कोई एक्सपोनेंट के फॉर्म में नंबर है और उनका आपको लसा लाना है। आपने डेसिमल वाला देखा, आपने फ्रैक्शन वाला देखा, आपने होल नंबर का देखा। अब मैं घातांक से रिलेटेड बताऊंगा पावर के फॉर्म में। तो पावर के फॉर्म के दो तरह के क्वेश्चन हो सकते हैं। कैसे? जब दिए गए संख्याओं का आधार, पहले टाइप का क्वेश्चन क्या हो सकता है, जब दिए गए संख्याओं यानी जो भी संख्या दी रहेंगी उनमें आधार, उन संख्याओं का जो आधार होगा, आधार मतलब बेस होता है, क्योंकि जब कोई भी नंबर हम लिखते हैं ना तो उस एक्सपोनेंट के फॉर्म में तो उसके दो पार्ट होते हैं। जैसे मैंने बोल दिया कि एक्स पावर टू, तो एक्स क्या हो गया, बेस हो गया, एक्स क्या हो गया, इसका बेस हो गया, और टू क्या, टू जो जिस प्लेस पे इसको कहते हैं पावर, पावर मतलब इसी को घात कहते हैं, घात हिंदी में घात कहते हैं। बेस को क्या कहते हैं, आधार कहते हैं, ठीक है ना। जैसे मैं कह दिया कि पाँच के पावर तीन, तो पाँच इसका आधार हो गया, पाँच इसका आधार हो गया, और तीन इसका क्या हो गया, घात हो गया, घात मतलब पावर हो गया। यही एक्सपोनेंट है, तीन क्या एक्सपोनेंट के फॉर्म में है, ठीक है ना बच्चों। तो अगर ऐसा कोई क्वेश्चन दिया गया हो तो कह रहा है कि अगर जब दिए गए संख्याओं का आधार समान हो, मतलब जो भी संख्या दी गई है सबका आधार समान हो, जैसे पाँच के पावर तीन है, फिर पाँच के पावर पाँच है, पाँच के पावर आठ है, ऐसा दे दिया, तो सभी का देखो रो, सभी का बेस क्या है, पाँच ही है। तो वही बोल रहा है कि जब दी गई संख्याओं का आधार समान हो तो अधिकतम घात वाला पद ही दिए गए संख्याओं का लसा होता है। मतलब कुछ नहीं करना, कैलकुलेशन भी नहीं करना है, यहाँ पे सीधा आंसर आ जाएगा। कह रहा है कि अगर आपको आधार सबका बराबर हो तो उसमें सबसे अधिक घात वाला जो नंबर रहेगा वही उसका लसा हो जाएगा। तो बताओ इन सबका लसा क्या हो जाएगा, सिंपल सा, सबसे अधिक पावर किसका है, आठ का है, यहाँ आठ है ना, यानी पाँच के पावर आठ क्या हो जाएगा, इसका लसा आ जाएगा। समझ में आ गया बात, कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम? टाइप नंबर दूसरा क्या है, अच्छा एक और क्वेश्चन ले लो, थोड़ा आप लोगों को फंसा दूं, ये कोई क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन है, एक और क्वेश्चन मैं दे दूं थोड़ा, जैसे मैं बोल दूं कि थोड़ा सा नेचर चेंज कर दूं घात का, पाँच के पावर मान लो माइनस में दे दूं, माइनस सेवन, पाँच के पावर माइनस चार लिख दूँ, पाँच के पावर माइनस तीन लिख दूँ, और पाँच के पावर माइनस वन। अब बोलूँ चलो इसका लसा क्या होगा, तो बताओ लसा क्या लिखोगे, इसका लसा तो पाँच के पावर आठ हो गया, अब इसका लसा क्या होगा? पाँच के पावर सात हो गया, पाँच के पावर सात होगा? नहीं, ये गलत है। क्यों? क्योंकि निगेटिव है ना भाई, पावर सेवन तो है बट निगेटिव फॉर्म में है, माइनस में है, ऋणात्मक घात है, तो जितना माइनस होगा उतना वो छोटा होगा। तो सबसे बड़ा कौन हो जाएगा? पाँच के पावर माइनस वन। तो पाँच के पावर माइनस वन क्या है इसका लस आ गया। This is correct answer. इसलिए आप लोग हाथ को थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि वो माइनस में है कि प्लस में है। इस ये छोटी चीज़ें हैं, आपको पता ही है, जितना निगेटिव होता जाएगा उतना वैल्यू छोटा होता है, ये तो आप लोगों को पता ही है। ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब टाइप नंबर दो क्या है? तो टाइप नंबर दो है, यदि आधार समान नहीं हो तथा आधार में कोई कॉमन फैक्टर ना हो तो दिए गए पदों का लसा उनका गुणनफल होता है। या बिल्कुल कह रहा है यदि आधार समान नहीं है, अभी तक आधार समान था, पाँच सब में था, तथा आधार में कोई कॉमन फैक्टर भी नहीं हो और उनके आधार में कोई कॉमन फैक्टर भी नहीं हो, तो दिए गए पदों का लसा उनका गुणनफल हो गया। यानी अब यहाँ पे गुणा उड़ा करना है। क्या करना है, पहले एग्जाम्पल देख लीजिए, एग्जाम्पल लेंगे तब समझ में आएगा। जैसे मैं मान लीजिए कि आपको दे दूँ दो के पावर चार और मान लेते हैं कोई दूसरा नंबर है कि तीन के पावर दो सपोज कर लो। अब देख रहे हो बेस दोनों का बराबर भी नहीं है और दोनों के बेस में कोई कॉमन फैक्टर भी नहीं है। कॉमन फैक्टर मतलब कि जैसे दो और तीन का फैक्टर मैच नहीं कर रहा है भाई, दो का फैक्टर दो होगा यानी दो केवल दो से कटेगा, तीन केवल दो तीन से कटेगा। क्या है दोनों का मैच कर रहा है कॉमन फैक्टर? नहीं। कॉमन फैक्टर मैच करना मतलब जैसे मैं बोल दिया कि चार है, चार का फैक्टर हो गया दो क्रॉस दो और छः का फैक्टर हो गया दो क्रॉस तीन, तो इन दोनों का कॉमन फैक्टर देखो मैच कर रहा है, दोनों में कुछ नंबर हैं जो मैच कर रहे हैं, ये भी मैच कर रहा है, ये भी मैच कर रहा है, तो यहाँ पे फैक्टर कुछ डिजिट मैच कर रहा है, तो वही कह रहा है कॉमन ना हो। तो देखो कॉमन है, यहाँ पे दो है, यहाँ पे तीन है। अगर यहाँ दो रहता है, यहाँ छः रहता, आठ रहता, ऐसा दस रहता तो मैच करता, बट मैच नहीं कर रहा ना। तो क्या करेंगे इस स्थिति में, उनका जो मल्टीप्लाई कर देंगे वही उसका क्या हो जाएगा, लस हो जाएगा। मतलब इन दोनों नंबर को उठाओ मल्टीप्लाई कर दो, ये इसका लस हो जाएगा। लिखा ना, अगर आधार समान ना हो तथा आधार में कोई कॉमन फैक्टर भी नहीं हो, नहीं हो तो दिए गए पदों का लसा उनका गुणनफल होता है। गुणनफल मतलब मल्टीप्लाई होता है। तो बताओ लसा क्या हो जाएगा, इन दोनों का लसा बच्चों हो जाएगा आपका सीधा सीधा दो गुणे चार और दो two to the power four और मल्टीप्लाई थ्री स्क्वायर, इसको स्क्वायर भी बोलते हैं। जब पावर दो होता है तो उसको स्क्वायर भी बोलते हैं। तो दो का पावर चार मतलब हो जाएगा सोलह और तीन के पावर दो मतलब नाइन, तो मल्टीप्लाई कर देंगे तो वन हंड्रेड फोर्टी फोर, ये बच्चों आंसर आ गया।
तो इस तरीके से ये पूरा लसा का एक कॉन्सेप्ट ही ख़त्म, ये लसा का पूरा एक कॉन्सेप्ट ख़त्म। अब आपको क्वेश्चंस दिए रहेंगे तो आप फटाक फटाक कर लीजिएगा। ये बेसिक चीज़ें थी, बेसिक चीज़ें थी। इस लेक्चर में मैं बेसिक चीज़ें बताया हूँ। आगे जब मैं मसा बता लूँगा इसी टाइप से मसा, फिर दोनों को कंबाइन करके कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन लाऊंगा, उनको आप ज़रूर देखिएगा, इनको भी देखिए उनको भी देखिए। ओके बच्चों, तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, लेक्चर को वॉच करिए, दोस्तों को दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, नोटिफिकेशन को ऑन रखिए। Okay, thank you so much.